मैं Rajveer Singh Sheoran, associate professor in chemistry, S R R Morarka government PG college Jhunjhunu. First of all good morning to all the students of BSc part third. पिछले वीडियो लेक्चर के अंदर अपन ने हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स वाली यूनिट स्टार्ट कर रखी थी, जिसमें हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स के अंदर अपन ने फाइव मेंबर हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स को डिस्कस किया था। सिक्स मेंबर हेट्रोसाइक्लिक के अंदर पिरीडीन को डिस्कस किया था, पिरीडीन के बनाने की विधि और उनकी प्रॉपर्टीज़। टुडे और फिर इसी में कंडेंस हेट्रोसाइक्लिक को भी डिस्कस किया था, जिसमें क्यूनोलिन और इंडोल को अपन ने डिस्कस किया था। Today we will continue the same unit of the last topic, isoquinoline. So आज अपन आइसोक्विनोलिन पढ़ेंगे। आइसोक्विनोलिन इस संघनित विषम चक्रीय यौगिकों का लास्ट टॉपिक है। तो आइसोक्विनोलिन के अंदर भी ये भी एक तरह से क्विनोलिन, बेंजोपिरिडीन या बेंजोअजीन होता है, वैसे ही इसका नाम भी बेंजोअजीन ही है, लेकिन यहाँ नाइट्रोजन जो है, क्रमांकन जो करते हैं वो नाइट्रोजन विषम परमाणु से नहीं करके एक नंबर कार्बन जो है, एक नंबर जो है वो कार्बन को देते हैं, नाइट्रोजन जबकि दो नंबर के ऊपर है। तो ये <clears throat> विषम चक्रीय यौगिकों के नामकरण के अंदर अपवाद भी है कि आइसोक्विनोलिन में दो रिंग कंडेंस है, एक बेंजीन रिंग है और दूसरी पिरीडीन रिंग है। तो पिरीडीन रिंग में नाइट्रोजन जो है वो दो नंबर स्थिति के ऊपर है, बेंजीन रिंग के साथ कार्बन जुड़ा हुआ है पिरीडीन वाला, तो उसको एक नंबर देंगे, दो नंबर नाइट्रोजन को, तीन चार पाँच छः सात आठ, इस प्रकार से इनका नामकरण जो है वो अपन करेंगे। अब अपन करते हैं इस आइसोक्विनोलिन के बनाने की विधियाँ। तो आइसोक्विनोलिन क्या है? बीटा फेनिल एथिलामीन है। पहला मेथड इसका बनाने का है, बीटा फेनिल एथिलामीन की क्रिया अपन अल्केनोइल क्लोराइड से करवाएंगे और इसमें से एच सी एल निकल जाएगा और प्रोडक्ट जो है बीटा फेनिल एल्किलामाइड जो है वो प्रोडक्ट बनेगा। और बीटा फेनिल एल्किलामाइड का अपन क्या करते हैं, इनोलाइजेशन करते हैं, यानी इसका कीटो रूप है बीटा फेनिल एल्किलामाइड, इस कीटो रूप को अपन इनोल रूप में बदल लेते हैं और इनोल रूप में बदलने के बाद फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में जल के निष्कासन के द्वारा ये प्रोडक्ट जो है वो बन जाता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, three four dihydro alkyl isoquinoline.
यानी three four dihydro one alkyl isoquinoline product बनता है। अब तीन और चार के ऊपर क्या है, इसमें दो आ, ये हाइड्रोजन अतिरिक्त जुड़ी हुई हैं, तो इसका अपन विहाइड्रोजनीकरण कर देंगे, यानी पैलेडियम और चारकोल के साथ रिएक्शन कराएँगे तो ये दो हाइड्रोजन निकल जाएँगी, यानी डीहाइड्रोजनेशन होकर के ये दो दो हाइड्रोजन निकलने के बाद जो है प्रोडक्ट आ गया अपना वन अल्किल पिरिडीन। तो इस विधि को बोलते हैं बिस्लर नेप्रियल्स्की संश्लेषण। तो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से जैसे क्विनोलिन के अंदर स्क्रूप संश्लेषण था इम्पोर्टेंट, वैसे ही इस आइसोक्विनोलिन के लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बिस्लर नेप्रियल्स्की संश्लेषण जो है वो इम्पोर्टेंट है। दूसरा मेथड इसमें अपन लेते हैं पिक्टेट गार्स मेथड, यानी पिक्टेट गार्स मेथड जो है एक तरह से ये बिस्लर नेप्रियल्स्की संश्लेषण का ही संशोधित रूप होता है। इसके अंदर रिएजेंट जो लेंगे अपन या रिएक्टेंट जो लेंगे वो beta hydroxy beta phenyl ethylamide जो है प्रोडक्ट लेंगे। Beta hydroxy beta phenyl ethylamide अपन ने रिएक्टेंट लिया, एसिड कैटलिस्ट की उपस्थिति में फास्फोरस पेंटाऑक्साइड काम में लेते हैं और उपरोक्त की तरह ही इसका ये beta hydroxy beta phenyl ethylamide है, ये कीटो रूप है, इसको इनोल रूप में बदल लेते हैं और जैसे उपरोक्त रिएक्शन में अपन ने बिस्लर नेप्रिल्स्की में किया, इसमें एच टू ओ निकाल देते हैं और प्रोडक्ट जो है सेम वही बनता है जो बिस्लर नेप्रिल्स्की संश्लेषण में बनता है, वन अल्किल आइसोक्विनोलिन। तो ये नंबर दो मेथड हो गया इसका आइसोक्विनोलिन बनाने का। तो ये समझ में आ गए दोनों मेथड, बिस्लर नेप्रिल्स्की संश्लेषण और पिक्टेट गार्स। तो पिक्टेट गार्स और एक तरह से बिस्लर नेप्रिल्स्की मेथड का ही संशोधित रूप है। तीसरा मेथड आप देख सकते हो फ्रॉम सिनेमल्डिहाइड ऑक्सीम। तो इस सिनेमल्डिहाइड ऑक्सीम में क्या करते हैं, पहले अपन सिनेमल्डिहाइड लेते हैं और सिनेमल्डिहाइड की रिएक्शन जो है हाइड्रोक्सिलामीन से करवाएँगे, तो एच टू ओ निकाल देंगे इसमें से और प्रोडक्ट जो है ये ऑक्सीम टाइप जो है बन जाएगा। इसकी फास्फोरस पेंटाऑक्साइड की उपस्थिति में रिएक्शन कराएँगे तो ये बेकमैन पुनर्विन्यास भी कहलाता है। और ये उपरोक्त जैसे रिएक्शन में कीटोफॉर्म है, इस कीटोफॉर्म को अपन ने इनोल फॉर्म में बदल लिया और एच टू ओ के निष्कासन के द्वारा, यानी कोई निर्जलीकारक डाल देंगे इसमें, concentrate H two S O four है या फास्फोरस पेंटाऑक्साइड है या एल्यूमिनियम ऑक्साइड है, ये सब निर्जलीकारक है। तो इस इनोल फॉर्म में ये डालने के बाद आइसोक्विनोलिन जो है वो अपने को प्राप्त होता है।
तो ये तीन मेथड बनाने के हो गए इसके आइसोक्विनोलिन के। चौथा मेथड जो है वो अपन कर सकते हैं बेंजल्डिहाइड और एथिलमीन की रिएक्शन के द्वारा। तो बेंजल्डिहाइड में सी एच ओ ग्रुप है और एथिलमीन में एन एच टू ग्रुप है, तो यहाँ से एक एच टू ओ के निष्कासन के द्वारा ये एक कंपाउंड बन जाएगा और इस कंपाउंड की रिएक्शन जो है अपन रेड हॉट आयरन ट्यूब में से करवाएँगे। रेड हॉट आयरन ट्यूब में यानी रक्त तप्त लोहे की नलिका में से इसको प्रवाहित करेंगे तो इसका साइक्लाइजेशन होकर के आइसोक्विनोलिन प्रोडक्ट जो है <clears throat> वो बन जाएगा। तो इस कुल मिलाकर के ये चार मेथड हो गए इसके आइसोक्विनोलिन के बनाने के। बिस्लर नेप्रिल्स की मेथड हो गया और दूसरा मेथड पिक्टेट गार्स मेथड हो गया, थर्ड सिनेमल्डिहाइड और हाइड्रोक्सिलमीन से हो गया और चौथा मेथड जो है बेंजल्डिहाइड और एथिलमीन की क्रिया के द्वारा। अब इसकी प्रॉपर्टीज़ डिस्कस करें अपन, तो ये आइसोक्विनोलिन जो है एक कलरलेस लिक्विड होता है, बॉइलिंग पॉइंट इसका दो सौ तिरालीस डिग्री सेंटीग्रेड और it is insoluble in water, पानी के अंदर जो है ये अविलय है। बेसिक नेचर अगर देखें तो जैसे क्विनोलिन के अंदर नाइट्रोजन जो है, नाइट्रोजन की प्रकृति जो है वो टर्सरी है, वैसे ही इस आइसोक्विनोलिन के अंदर भी नाइट्रोजन की प्रकृति जो है वो तृतीयक होती है। अर्थात अपनी रिएक्शन के द्वारा कैसे सिद्ध कर सकते हैं इसको कि आइसोनिल आइसोक्विनोलिन की रिएक्शन यदि मेथिल आयोडाइड से करें तो एन मेथिल आइसोक्विनोलिनियम आयोडाइड जो है प्रोडक्ट बनता है, या एच एक्स से कराएँ अपन तो यही मेथिल आइसोक्विनोलिनियम हेलाइड जो है वो प्रोडक्ट बनेगा। तो इन दो रिएक्शन के द्वारा अपन ये सिद्ध कर सकते हैं कि नाइट्रोजन जो आइसोक्विनोलिन में उपस्थित है वो तृतीयक प्रकृति की होती है। दूसरा अपन करें इसके अंदर रिडक्शन, तो रिडक्शन की अपचयन की जो अभिक्रिया है वो अपचयन अपन तीन प्रकार के रिड्यूसिंग रिएजेंट काम में लेते हैं। आइसोक्विनोलिन लिया और रिड्यूसिंग रिएजेंट अपन ने मान लो लिथियम एल्यूमिनियम आयोडाइड लिया, तो लिथियम एल्यूमिनियम आयोडाइड या सोडियम प्लस अमोनिया ले लें, सोडामाइड ले लें, यानी दो हाइड्रोजन काम में लेते हैं, तो इसमें प्रोडक्ट जो है वन टू डाई हाइड्रो आइसोक्विनोलिन बनेगा। यदि अपचायक के रूप में अपने टिन प्लस एच सी एल ले लिया तो चार हाइड्रोजन अपने को काम में लेनी पड़ेंगी, टेट्रा हाइड्रो आइसोक्विनोलिन जो है वो प्रोडक्ट बन गया। इसी प्रकार से यदि प्लेटिनम और एसिटिक एसिड की उपस्थिति में इसका अपन ये रिडक्शन करवाएँ तो 10 हाइड्रोजन अपने को काम में लेनी पड़ेंगी और इस आइसोक्विनोलिन का पूर्णतः अपचयन हो जाएगा, यानी डेका हाइड्रो आइसोक्विनोलिन जो है प्रोडक्ट बनेगा। तो ये इसकी रिडक्शन रिएक्शन हो गई। इसी प्रकार से यदि इसका अपने को ऑक्सीडेशन करना है आइसोक्विनोलिन का, तो आइसोक्विनोलिन का ऑक्सीडेशन अल्कलाइन के एमएनओ की उपस्थिति में करते हैं तो दो प्रकार के उत्पाद मिलते हैं अपने को, एक तो सिंक्रोनोमिक एसिड मिलेगा प्लस थैलिक एसिड मिलेगा। और यदि इसका ऑक्सीडेशन अपन आइसोक्विनोलिन का पर बेंजोइक एसिड की उपस्थिति में करते हैं तो आइसोक्विनोलिन एन ऑक्साइड, जैसा कि रिएक्शन में दिखाया है, आइसोक्विनोलिन एन ऑक्साइड प्रोडक्ट जो है वो बनता है। अब क्विनोलिन में जैसे अपन ने डिस्कस की थी इसकी इलेक्ट्रॉन से ही प्रतिस्थापन अभिक्रियाएँ और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो आइसोक्विनोलिन भी इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है। अब वो कौन सी स्थिति पर देता है ये इस में अभी अपन डिस्कस करेंगे कि नाइट्रोजन के माइनस आई प्रभाव के कारण पिरिडीन वलय इलेक्ट्रॉन न्यून हो जाती है, जैसा कि क्विनोलिन में होता है वैसा इसमें है। अतः इलेक्ट्रोफाइल जो है बेंजीन वलय की स्थिति पाँच और आठ पर ही जुड़ेगा। एक इसमें अपवाद है कि ब्रोमिनीकरण और मर्क्यूरीकरण जो है पिरिडीन वलय की स्थिति चार पर होता है, ये एक अपवाद आता है इसके अंदर। बाकी इसकी वो रिएक्शन जो हैं नाइट्रीकरण, सल्फोनीकरण, मर्क्यूरीकरण, ये वो सेम रिएक्शन हो जाएंगी इसकी। मान लो आपने आइसोक्विनोलिन की reaction H N O three raise to S O four से कराई तो फाइव नाइट्रो आइसोक्विनोलिन जो है plus eight nitro isoquinoline product बनता है। इसी प्रकार से सल्फोनीकरण कराएं अपन तो आइसोक्विनोलिन लिया अपन ने ओलियम के साथ कराएं H two S two O seven, तो isoquinoline five sulphonic acid plus isoquinoline eight sulphonic acid product बनेगा। अब जैसा कि ऊपर अपन ने डिस्कस किया था कि ब्रोमिनीकरण और मर्क्यूरीकरण जो है ये दो रिएक्शन जो हैं ये इलेक्ट्रोफाइल जो इसमें जुड़ेगा वो पिरिडीन वलय पर जुड़ेगा, न कि बेंजीन वलय के ऊपर, ये एक्सेप्शन है। जैसे ब्रोमिनीकरण किया अपन ने फोर ब्रोमो आइसोक्विनोलिन प्रोडक्ट बनेगा। और इसी प्रकार से मर्क्यूरिक एसीटेट से रिएक्शन कराई अपन ने तो फोर एसिटॉक्सी मर्क्यूरी आइसोक्विनोलिन बनेगा। तो इस प्रकार से ये इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस जो हैं वो इस आइसोक्विनोलिन की हो गई। ऐसे ही न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस जो हैं ये क्विनोलिन की भांति आइसोक्विनोलिन भी देता है। तो न्यूक्लियोफाइल जैसे इसमें क्विनोलिन में नाइट्रोजन के ऊपर, नाइट्रोजन वाली यानी पिरिडीन वलय पर जुट रहा था, वैसे ही इस आइसोक्विनोलिन में भी न्यूक्लियोफाइल पिरिडीन वलय की स्थिति एक पर जुड़ता है।
कारण नाइट्रोजन के माइनस आई प्रभाव के कारण एक इस नाभिक के ऊपर जो है अधिक पॉजिटिव चार्ज उपस्थित होगा। तो ये इसका कारण है एक स्थिति पर जुड़ने का। तो इसके उदाहरण लें अगर अपन, तो आइसोक्विनोलिन लिया अपन ने और आइसोक्विनोलिन की क्रिया अपन ने NaOH या KOH के साथ करवाई तो प्रोडक्ट आएगा वन हाइड्रोक्सी, यानी न्यूक्लियोफाइल क्या हुआ इसमें NaOH और KOH में OH माइनस, तो OH माइनस जो होगा वो इस पिरिडीन वलय की एक नंबर स्थिति पर जुड़ जाएगा, तो वन हाइड्रोक्सी आइसोक्विनोलिन प्रोडक्ट बन गया। दूसरा, इसकी सोडामाइड के साथ ही रिएक्शन कराएँ या N A plus N H three, N H two minus जो है ये न्यूक्लियोफाइल हो गया, तो वन अमीनो आइसोक्विनोलिन बनेगा। और इसी, इस रिएक्शन को अपन बोलते हैं चीची बेबिन अभिक्रिया, जैसे कि उसमें क्विनोलिन के अंदर भी था ये। तो आइसोक्विनोलिन अमाइड के साथ क्रिया करके वन अमीनो आइसोक्विनोलिन प्रोडक्ट देता है, जिसको अपन चीची बेबिन अभिक्रिया बोलते हैं। इसी प्रकार से आइसोक्विनोलिन जो है सोडियम इथोक्साइड के साथ क्रिया करके वन इथोक्सी आइसोक्विनोलिन जो है प्रोडक्ट बनाता है, और इसमें इथोक्साइड आयन जो है वो न्यूक्लियोफाइल है, तो वन इथोक्सी आइसोक्विनोलिन। और एन ब्यूटिल लिथियम के साथ क्रिया कराएँ या फेनिल लिथियम के साथ क्रिया कराएँ या ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ क्रिया कराएँ, तो इनमें भी न्यूक्लियोफाइल जो है, जो आर माइनस है, N C four H nine minus है या फेनिल माइनस है, तो ये न्यूक्लियोफाइल जो है एक नंबर स्थिति पर जुड़ेंगे, जैसे वन नॉर्मल ब्यूटिल आइसोक्विनोलिन या वन अल्किल आइसोक्विनोलिन या वन फेनिल आइसोक्विनोलिन टाइप के प्रोडक्ट बनेंगे। फिर इसके अंदर सुपर एरोमेटिक कंपाउंड्स क्या है, ये आइसोक्विनोलिन कंप्लीट हो गया। एक शॉर्ट नोट आ जाता है इसके ऊपर कि what are super aromatic compounds, अति एरोमेटिक यौगिक। तो पिरोल, फ्यूरेन और थायोफिन को सुपर एरोमेटिक कंपाउंड्स कहा जाता है। ऑर्डर ऑफ एरोमेटिसिटी जो है इनकी, thiophene is more aromatic than pyrrole, pyrrole is more aromatic than furan. Resonance energy अगर देखें अपन तो थायोफिन की उनतीस किलो कैलोरी पर मोल है, पिरोल की इक्कीस है और फ्यूरेन में सोलह किलो कैलोरी पर मोल है। तो थायोफिन की अनुनाद ऊर्जा का मान सबसे अधिकतम है क्योंकि सल्फर के रिक्त थ्री डी कक्षकों का अनुनाद में योगदान होता है। इसी कारण थायोफिन की अनुनादी संरचनाएँ पिरोल और फ्यूरेन की तुलना में अधिक होती हैं। इन यौगिकों में विषम परमाणु फिनोलिक OH समूह, एरोमेटिक एन एच टू समूह की भांति वलय को अपना लोन पेयर प्रदान करते हैं। अतः इन यौगिकों की क्रियाशीलता फिनोल और एनिलीन के समान ही होती है, जैसा कि इन रिएक्शंस में दिखाया है कि फिनोल में लोन पेयर उपस्थित है OH समूह के ऊपर, तो ये रेजोनेंस के अंदर भाग लेकर के ये निम्न प्रकार की अन्नादि संरचनाएँ बनाता है। वैसे ही पिरोल फिरेन थायोफिन में भी विषम परमाणु पर लोन पेयर होता है, वो रेजोनेंस के अंदर भाग लेता है। अर्थात इनकी क्रियाशीलता का क्रम जो होगा वो pyrrole is more reactive than furan is more reactive than thiophene is more reactive than benzene. यानी थायोफिन की क्रियाशीलता जो है वो बेंजीन से लगभग एक हज़ार गुना अधिक होती है। इस प्रकार अपन कह सकते हैं कि पिरोल फ्रेन की तुलना में अधिक क्रियाशील है, क्योंकि धनावेशित, धनावेश धारण करने की शक्ति जो है नाइट्रोजन में ऑक्सीजन की अपेक्षा अधिक होती है। थायोफिन में सल्फर के बड़े आकार के कारण प्लस एम प्रभाव अधिक नहीं होता, क्योंकि इसलिए फ्यूरेन से कम क्रियाशील होते हैं। तो इस प्रकार से ये आपकी पूरी यूनिट जो आज के इस वीडियो लेक्चर में अपन ने कवर कर ली है। हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड्स जिसमें फाइव मेंबर्ड भी आ गए, सिक्स मेंबर्ड हेट्रोसाइक्लिक भी आ गए और कंडेंस हेट्रोसाइक्लिक भी कंपाउंड्स जो हैं इंडोल, क्विनोलिन और isoquinoline, ये सब आ गए। Okay, thank you.